तो है गाइज वेल्कम बैक टू मैं चैनल मेरा नाम में प्यो शॉप को स्वागत है इस नई वीडियो में जैसे ही क्याप्चिन देख कि आप लोग को पता चले गया होगा कि आज मैं आपको डीटेल बताने वाला हूं कि कैने आने के लिए आपको कितने पैसे खर्च करने और कहां कहां कव करने तो मैंने पहले ही प्रिजृश इस डेइंडेश में लिख लिए है स्ट्थ्न लोग तो इस वीडियो पर देखना प्र किल्कुल समझ वाजागा कि कैसे कैसे करने ऑए टियक्थ तो उसले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिव लेजे तो चलते हैं तो बैस सबसे पहला कर साथ आपका IELTS का जिस जो अरांड 14,000 तो 15,000 के बीच में होता है अभी मेरे सेंटली मेरे एक दोसने एक्जाम दिया है तो वह उसका एक्जाम होता है 14,700 तो हम एप्रोक्स लेके चलेंगे हर चीज में एक है 14,000 के बीच में आपका IELTS का एक्जाम हो जाएगा अगर आपको IELTS के एक्जाम को देने के लिए कोचिंग लेनी पड़ रही है तो आपको 16,000 के आपस सी कोचिंग होती है तो तब आपका IELTS पढ़ेगा 14,000 प्लस 16,000 के आपस 30,000 के आपस इसे मैंने खुद भी कोचिंग ले एक्जाम के लिए 14,000 प्लस करते रहना तो बेसिकली सबका निगल जाता है उसके लिए 13,000 के लिए हो जाते है अब दूसरे स्टेप में जब का IELTS का रिजल्ट आ जाता है उसके बाद आपको कैनेडा किसी कॉलेज में अप्लाइगा ना वड़ता है तो बेसिकली के तो में जाता है अग मतरनी नी पादा के लिए अप्लाइय के लिए एक के लिए सबका टीघए को होती जो तेनीपडेता है अप्लेकेस को पूंचलिच को अप्लेकेस wagon ते लगते है और इनके अप्लिकेσιं फूंट है 100 या सबस्ट फास टो 100 तो 100 या जब महने अप्लाई किय तो मालने था आपने तीन कॉलेज में अपलाई किया जिन में आपको पैट अप्लिकेशन फीज देनी पड़ी तो अठारा हजार आपके वह हो गए ठीक और बहुत सारे कॉलेज जो फ्री में भी अपलाई करा जिते हैं बड़ कुछ में अप्लिकेशन फीज लगती है तो अप आपको हंड़ेड डॉलर के अज़ पास काशा फ्रीम पता चुका है कि जरो अपलाई कर देतने हैं जिस्वाइशन पेशन फीज है कि कैसी जमा करते हो लोन लेते हूँ या आपके पास पहले से पैसे है तो फीज हमा करना इस बहुत सिंपल प्रोसेसर रों लेना है जाग आ तो हमारा कॉलेज की फीज में होने के वादा है अपने फोर्थ पॉइंट पे जो होता है जी आएसी का मतलब होता है गारेंटेड इंवेस्मेंट सर्टिफिकट जो की होता है तेन थाउजन्ड टूहंड़न्ड डॉलर का वह होता है कि आपको जी आइसी जेमा करने पड़ते ह बाट आपको 10,000 वापिस देगा एक साल के अंदर उसी की जगा एक CIBC बैंक है यहां पर आपसे तेन थाउजन्ड लेता है उसकी कोई फीस नहीं है तूहंड़न्ड डॉलर की जैसे स्कॉशे बैंक कमाल लेते हैं उन अपसे तेन थाउजन्ड तूहंड़न्ड ले लिए वह पहले ही मन जैसी आप करना में लैंड करेंगे वह आपको टूहंड़न्ड डॉलर दे देंगे बाकि वह पर मंत देंगे शिक हंड़न्ड सेमेंट डॉलर के रहा हूं ऐसे CIBC भी करता है पर वह आपसे टूहंड़न्ड डॉलर फीस चार्ज नहीं करता है इनिशली तो उससे बाद देंगे वह पैसे आपके बच जाते हैं ज्यार्सित जितो ये जिस जो किछाने के बास ने के बाद भाद करेंगे कि ये अपको ना मैदीकल कर आ पड़ता है उसकी फीस होतीये 6000 क्या सपास तो मैधेगम मैंगड सिंपल एकिक अको जाना किंगा ग्र बड़ा ज्जाइ इस और आपका टैटू का पूरे हाथ पे है तो उसके जादा भी लग सकते हैं मेरे एक खो चोटा सा हम था तो उसको थाउजन रुपीज देने पड़ेते तो च्छी एज़ाइने मेरे तो च्छी साथ हजार में हो जाता हैं और सब्सक्राइब है तो साथ हजार पाकि जोटा मैंने रामसुष पर पेमेंट कर देती और वीजा फाइलिंग हो गए थी उसमें जादा कोई जंजडबाजी नहीं है उसको सिंप्ली आट हजार रुपे जमा करने और वो हो जाएगा वीजा फाइलिंग के बाद आपका एट उट सारा कम हो गया अलमस्ट आपने आइल से दिय आपने बएलिध Sharmas एपनों अब न भॉब ऊचम्री कर दो ग्यालव प्रवाज करते अचे डिया ओवां सात्वा स्वाइब ओन अब कुछ तूएंट्स वीजा रातिए उसके और अपलाए करेंगें पर मैं उन में से नाई ऻा मैंने बहुत पहले अपलाए आपकाई अलिए वह पहले ही टिक्त खरीद के रख लिए तो आखरीद के लिए तो आपके ऊपर आप टिकेट कैसे लेते हैं अब टिकेट के प्रयाइब के प्रैज चैक एथे 60-70,000 के टिकेट हैं आपकी अगर आप खरीना चाहते हैं तो बाकि जब जब मैं आया था तब कोविट चल रहा था तो मेर को डबल खर्चा हुआ था मैंने 1,30,000 के आसपस खर्च कर दिया था क्योंकि होटल बुकिंग और बहुत कुछ करना पड़ा था क्योंकि मैं बाइ मेक सब्सक्राइब आपका भाई शॉपिंग का अब तो भाई आपके ऊपर है आपकी श्रद्ध है आप कितना पैसे खर्च करना चाहते हैं तो मेरे मेरे खर्च हुए थे अरौंड 40-45,000 क्योंकि मैंने जालता समान नहीं खरीदा था फोन एटूजर लैप्टॉप सब कुस था मेरे पास मैं इंडिया से ही अपना पुराना ही लेके आया था थोड़े कपड़े खरीदे थोड़े जूते युजरी मेरे जो बड़ा कर जाता हो ता मेरे बैंग का युद्ध नहीं तो मैंने अरौंड 5,000-4,000 क्योंकि मैंना एक खरीदा था तो मेरे 8,000 क्योंकि के बैग मेरे जोड़े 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 हैं तो हम उसका 50,000 की शॉपिंग होई जाती है कि थोड़ा ही है थोड़ा हो थोड़ा ही है फिफ्टी शॉपिंग डोड़े आपके उपर है आप कितने पैसे खर्च करते हैं उसके बाद आयाता है जो मारा 9th step है जो कि बहुत इंपोर्टेंट है मतलब इंपोर्टेंट भी नहीं बच्चे थोड़ी गल्ती कर देते हैं तो उसको ध्याम से सुनना जब हम इंडिया से कि हैसाब समय तो 1.500,000 रुपे लिए तो भई इतने पैसे ज़रूरत नहीं होती है क्योंकि Canada आते ही है आप अपने अप्लाइ कर सकते हो पैसों के लिए आपको 2000 डॉलर मिल जाते हैं तुरंध तो अपको इतने पैसे लेकर आने की ज़रूरत नहीं है बाकि आपके उपर है इसमें मेरा कुछ कमेंट नहीं है, मैं अपने इसा स्रिफ 500 डॉलर्स लेके आया था, मतलब 30,000 रुपे और वो भी मेरे पास रखे ही थे, क्योंकि मैं जब आयता तब COVID था तो हम पता नहीं था कि स्कॉश्य बैंक कब तक खुलेगा, इसलिए में 500 डॉलर लेके आया था, कि कह खर्च करने पड़ जाते हैं, स्कॉश्य बैंक कब तक खुले, कब ना खुले, यहां फॉरेक्स काड लेके आ सकते हो, इस टोटली अप टु यू, आपको जो पसंद आया उसमें कर सकते हो, जाता पैसे लाना मेरे हिसाब से सही नहीं है, कि क्या ही करोगे, उसमें भी लिमि देन मुझे कॉरेंटीन करना पड़ाता, अब ही वैसा कुछ नहीं है, तो जितना कम लेकिया हो, तम जाद सही है, तो बहुत दुबार बतायता हूं, जो मेरे 9 स्टेप्स ते, जो मैंने कवर के इस वीडियो में, पहला हमने आयल्स दे दिया, दूसरा हमने कॉलिज की अप् प्लस करें, तो इस टोटल खर्चे को अगर हम प्लस करें, तो हमारा 16 से 17 लाख रुपे तक का खर्चा आ जाता है, एक कॉलिज में एडिविशन लेने के लिए, तो यही जो खर्चे है, मैंने अल्मोस मैंने सारे कवर कर दिया आपको बताने के लिए, अगर फिर प्या कोई सब्सक्राइब कोई लेने से 17 सब्सक्राइब कर दोखते हैं, मैं आपसे रहे हैं, मैं और विछ नहीं बताया, यह आपको कुछ और जानना है, बाकि यह वीडियो इतनी थी तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरू कर देना लाइक जरू कर देना और उनके साथ शेयर कर दो जिनको यह इंफोमिशन चाहिए और कुछ भी करो उन तक वीडियो पहुंच आने चाहिए ताकि वो इस वीडियो को देखे सब कुछ समझ जाए चैनल में देवाद में, पीस आउट